कि ये खोकोनेट बर्फी बनके तयार हो गई है इसे हमने बैगर कंडेंस मिल्क के बनाया है बैगर घी के बनाई है इसमें बिल्कुल भी घी यूज नहीं किया देखिए हैं इसमे तो बहुत आसानी से बन गई 5 मिट लगा मुस्किल से बनाने में तो इससे पहले ही मैंने कोको कि इसी है सेट हो गई है इसमें अब हम यह पिस्ता हमने बारी कट किया इनको डाल देंगे चारो तरब से अच्छे से अब कोई सा भी ड्राइफूर्स डाल सकती है कि उन्हें बहुत बारी कट कि इसे निकाल के दिखार है कि देखिए दोस्तों का वे किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे नारियल की बर्फी तो उसके लिए देखिए हमने ये 100 ग्राम नारियल का बुरा दल लिया है तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं नारियल की बर्फी काहीं हमने चला दिया है उस्समें हम ये 1 कप दूद डालेंगे आइन एक कटोही चीनी डाल रहे हैं आप चीनी की मातर कम जाधे कर सकतेये जिस्ता आपको बीठा करना या जादा तो उसे साब से कम जाद आप कर सकती है जब तक चीनी गूल रहे हैं अच्छे से फोल लेंगे हम दूद में के इसमें मिल्क पाउडर डाल करके इसको अच्छे से हम चलाल दे रहे हैं ताकि इसमें जो लंच ना पढ़ने पाएं तो इसमें एक कट्वर हाँ ऑरी आधिमर लिया है éénधा से मिल्पावडर अच्छे से घोल चुका है थक्ते cray नाइल का बुराद्र जल गया एससे हम डालके अच्छे से मिक्स करेंगे इसको अच्छे से पहले भी बुरादर के बुरादर अच्छे से मिक्स हो चुक है तो इसमें अब हम यह लाइची पाऊडर डाल दे रहे हैं कुजबू के लिए कि इसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है है कि अच्छे से मिक्स करेंगे को क्या देखिए जो यह नारियल के उरद है इसने कड़ाई छोड़ना करें तो थोड़ा सा और भूंएंगे मुस्ष्च मिस्ते तीन मिन्ट के लिए इसने खटा होने लगा है और इसमें कड़ाई भी छोड़ दिया है तो हम गैस की फ्लेम आफ करेंगे इसको हम अब सेट करेंगे एक लेयर हमने इसमें सेट कर दी है अब दूसरी लेयर में हम कलर डालेंगे तो देखिए इसमें हम एक पिंच यलो फूट कलर हमने डाल लखा है और थोड़ा हम इसमें दूट डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सब में अच्छे से यह हमने फूट कलर लिया अच्छे से मिक्स हो जाए तो देखिए जो हमने दूसरा लेयर त्यार किया था यलो फूट क्लर का तो आक्षे से सेंगे शेट कर देंगे ताकि हमने इस टाइप से गलास ए इसको हम आच्छे से प्रेश कर दें ताकि एक सामिल जाए और बराबर सेट हो जाए हैं आप कोई काटोरी ले सकती हैं या आप किसी स्पून से भी अच्छे से बराबर कर सकते हैं देखें 4 गशक्राप से अच्छे से कुल हो जाएगा से जिए मैं हूँ इस में बहूं यह कट पिस्ता कटें इनको बारिक ऑप शेकल डाल देंगे 산 comment कर देंगे फिर से कि यह देखिए अब रख देंए थंदा करने के लिए थंडा करने बाद में की अधे म्म बेगर घी के बना आया बेगकर कंडेंस मिल्क के बनने आई यह तब पीस आप छोटे बड़े जैसे भी रखना चाहें, उसी साफ से रख सकती है, इस टाइप से हम कट कर लेंगे, तो देखिए, तो हमेज से निकाल गदी खार है, तो देखिए, देखिए, कोकोनेट बरफी बनके त्यार होगे, तो इसे हमने बेगर कंडेंस मिल्क के बनाया, बेगर घी के बनाया, तो आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करिए,